JEETENDRA फिल्म उद्योग में अपने नृत्य के लिए काफी प्रसिद्ध हैं। JEETENDRA स्वर्गीय दिग्गज अभिनेता राजेश खन्ना के स्कूली सहपाठी थे। JEETENDRA के माता-पिता नकली गहने का व्यापार करते थे। शांताराम ने उन्हें वर्ष 1964 की फिल्म गीत गाया पत्थरों ने में बेहतरीन अभिनेता के रूप में भी शामिल किया। वह शांताराम ही थे जिन्होंने उनका स्क्रीन नाम JEETENDRA रखा। उनकी फिल्म गीत गाया पत्थरों ने बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप रही थी, जिसके चलते JEETENDRA को कोई सफलता नहीं मिली। इसके बाद JEETENDRA ने वर्ष 1967 में फिल्म स्पाई थ्रिलर फर्ज में अभिनय किया, जो उनके लिए एक हिट फिल्म साबित हुई। JEETENDRA ने फिल्म फर्ज के एक गीत मस्त बहारों का मैं आशिक में बहुत ही ऊर्जावान और उत्साही नृत्य किया है, जिसके चलते उन्हें जंपिंग जैक उपनाम दिया गया। 70 के दशक में JEETENDRA और हेमा एक दूसरे के प्रेम में पड़ गए। हेमा ने अपनी आत्मकथा में दावा किया कि वह JEETENDRA से शादी करने वाली थी, परंतु किसी कारणवश शादी नहीं हो पाई। अभिनेता संजीव कुमार हेमा मालिनी के प्यार में पड़ गए, लेकिन हेमा संजीव कुमार की जगह JEETENDRA से प्यार करने लगी।